हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का mithilaAssociationSmartClasses के यूट्यूब चैनल पर। आज की क्लास में हम लोग देखेंगे एक बेहतरीन टॉपिक मैथ का, mensuration। ये जो क्लास है वो बिल्कुल क्लास नाइन्थ, टेंथ, एट्थ वाले भी देख सकते हैं और कंपटीशन वाले भी देख सकते हैं। चूँकि mensuration से लगभग लगभग हर एक एग्जाम में जो, अ, बेसिकली कॉमर्स, अ, कंपटीशन का जो एग्जाम होता है उसमें पूछा ही जाता है थोड़ा बहुत क्वेश्चन। तो mensuration को आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। Mensuration का हिंदी नाम होता है क्षेत्रमिति। क्षेत्रमिति। अब देखिए mensuration जो पढ़ते हैं हम लोग दो तरह से पढ़ेंगे, दो पार्ट है कह सकते हैं इस तरह से, एक टू डी और एक थ्री डी। अब देखिए थ्री डी और टू डी, इसमें थोड़ा समझिएगा, two dimensional and three dimensional इसका पूरा नाम होता है। टू डायमेंशनल में इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या बात करेगा, आयतन की बात नहीं करेगा। समझिए, जैसे इसमें एक तो लंबाई की चर्चा होगी, एक चौड़ाई की चर्चा होगी, यानी कि ऊंचाई की चर्चा नहीं होगी। लंबाई और चौड़ाई, लंबाई और चौड़ाई चर्चा होगा टू डी में, जबकि थ्री डी में इसमें कहीं ना कहीं ऊंचाई भी शामिल है, यानी कि लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई कहीं ना कहीं इसमें शामिल है। ठीक है, तो थ्री डी में ये तीनों होते हैं, जिसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई भी हो थ्री डी, और जिसमें सिर्फ लंबाई, चौड़ाई की चर्चा हो टू डी कहलाता है। एग्जाम्पल, टू डी का जो एग्जाम्पल होगा, जैसे मैं कोई भी आप चतुर्भुज की बात कर सकते हैं, आयत, वर्ग, पैरेललोग्राम, समांतर चतुर्भुज, रोम्बस, कुछ भी इस तरह से जो भी है, वृत्त, सर्कल, ये, ये सारे चीज क्या कहलाएंगे, टू डी के अंदर आएगा। ठीक है, तो टू डी में लंबाई चौड़ाई की चर्चा होगी, ऊंचाई की बात नहीं होगी। जैसे मैं इस बोर्ड को ले लूं तो ये बोर्ड देखिएगा, इसमें लंबाई है और चौड़ाई है। ठीक है, अब इसमें कहीं ना कहीं हाइट का चर्चा नहीं किया गया है, तो ये हाइट नहीं है इसमें, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आकार है ऊपर से वो दिखाई कैसा दे रहा है, आयताकार दिखाई दे रहा है। आयत का होता है उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो लंबाई चौड़ाई की चर्चा होगा टू डी कहलाएगा, लंबाई चौड़ाई के साथ ऊंचाई का चर्चा होगा तो थ्री डी कहलाएगा। इसका एग्जाम्पल समझ में आ गया। इसका एग्जाम्पल क्या होगा, इसका एग्जाम्पल होगा गोला। अब देखिए गोला में आयतन होता है कहीं ना कहीं। उसके बाद हम बात करते हैं बेलन, सिलेंडर, इसमें भी देखिए हाइट होता है। उसके बाद कहीं ना कहीं इसका रेडियस बताएंगे जब इसके डिटेल में पढ़ेंगे तब, ये रेडियस होता है, ये डायमीटर होता है, व्यास होता है, इसका ये हाइट होता है। तो जिसमें हाइट होगा समझ लीजिए लेंथ, ब्रेथ और हाइट अगर चर्चा है तो थ्री डी का होगा। इसके अंदर हम लोग वॉल्यूम को भी पढ़ने वाले हैं। वॉल्यूम मतलब होता है आयतन, यानी कि थ्री डी फिगर में हम लोग आयतन को भी निकालना है हम लोगों को, और टू डी में हम लोगों को आयतन नहीं निकालना है। इसका निकालेगा दो चीज़ यहाँ से क्वेश्चन आता है दो तरह का। पहला जो आएगा आपको क्षेत्रफल पूछ सकता है, इसमें क्षेत्रफल पूछ सकता है। दूसरा इसमें पूछेगा आपको कि परिमाप मतलब क्षेत्रफल और परिमाप, इस तरह का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, mensuration के अंदर। अगर इसमें हम जाएं तो इसमें क्षेत्रफल भी पूछ सकता है। क्षेत्रफल में भी दो तरह का क्षेत्रफल, एक होता है वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, एक होता है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल जिसको हम लोग सी एस ए इंग्लिश में कर्व्ड सरफेस एरिया कहते हैं, और इसको हम टी एस ए यानी कि टोटल सरफेस एरिया कहते हैं। यानी कि कह सकते हैं आप थ्री डी के, हम यहाँ पर समझा रहे हैं, फिर से एक बार समझिएगा। थ्री डी के अंदर जो है वह अगर क्षेत्रफल पूछेगा तो क्षेत्रफल भी दो तरह से, एक सी एस ए पूछेगा, सी एस ए मतलब कर्व सरफेस एरिया, और टोटल सरफेस एरिया एक होता है T S A total surface area, यानी कि संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। ये थ्री डी के अंदर हम लोग क्षेत्रफल को दो तरह से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें आयतन वॉल्यूम भी पूछा जाता है, यानी कि इसमें आपको आयतन भी पूछा जाएगा कि आयतन निकालने के लिए कह देगा, ठीक है। तो ये भी आपको समझ में आ गया। अब उसके बाद इसमें और क्या है, इसमें कहीं ना कहीं आपको रेडियस का चर्चा होगा, डायमीटर का चर्चा होगा, व्यास और त्रिज्या, इसको हम हिंदी में कहते हैं त्रिज्या और व्यास, ये सारी चीज़ का कहीं ना कहीं चर्चा होगा। और इसका सबका अलग-अलग फार्मूला बेसिस है। तो mensuration जो है बिल्कुल फार्मूला बेसिस, अगर फार्मूला बेसिस सारा क्वेश्चन इस पर रहेगा, यानी कि फार्मूला इसमें बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, शुरू से अंत तक का जितना भी फार्मूला होता है सारे का सारे फार्मूला याद होना चाहिए। अब हम चलते हैं थोड़ा इससे आगे, टू डी के अंदर हम लोग आज त्रिभुज के बारे में जानेंगे। त्रिभुज क्या होता है इसके बारे में आज हम लोग डिटेल्स जानेंगे। उसके बाद फिर अगला vedio भी त्रिभुज से ही संबंधित आएगा, क्योंकि त्रिभुज एक दिन का क्लास में समाप्त नहीं हो सकता है, क्योंकि उसका थोड़ा डिटेल्स होना चाहिए, उस पर क्वेश्चन भी करवाना है, तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, लेकिन खैर छोटे-छोटे vedio में हम प्रयास करेंगे कि आपको जरूर फायदा हो, ठीक है। अब चलते हैं हम टू डी के अंदर एक एग्जाम्पल जिसका हम त्रिभुज नाम दिया है, ये त्रिभुज होता है। अब इसको समझिए, त्रिभुज जो है इसे हम त्रिभुज कहते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या है, एक साइड तो ये हुआ, दूसरा साइड ये हुआ, तीसरा साइड ये हुआ, यानी कि इसमें साइड जो होते हैं वह थ्री होते हैं, ठीक है। वर्टेक्स, वर्टेक्स जो होगा वो भी थ्री, एंगल जो होगा वो भी थ्री, मतलब इसमें तीनों चीज तीन तीन होते हैं। कौन कौन सा, एक साइड, साइड भी थ्री, उसके बाद ये एंगल होता है, ये कोण, ये भी, अ, थ्री, और वर्टेक्स, ये जो वर्टेक्स है, ये जो पॉइंट है जो जहां पर मिल रहा है दो लाइन, उसी को हम वर्टे-, अ, वर्टेक्स कहते हैं, तो ये भी तीन होते हैं। अब समझिए बात को कि अगर आपको, अ, त्रिभुज किसे कहते हैं, अगर कोई पूछ दे कि त्रिभुज किसे कहते हैं, डिफिनेशन ऑफ triangle, तो कहना है उसे कि तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। तीन भुजा से घिरी हुई आकृति, ध्यान दीजिएगा, तीन भुजा से घिरी हुई, मतलब अगर तीन भुजा तो होना ही चाहिए, साथ साथ ये घिरा होना चाहिए, इसके अंदर जाने के लिए रास्ता नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर मान लीजिए कि इसको हम इतना मिटा दिए तो ये हो गया, और ये और ये, मतलब तीन गो साइड तो इसमें भी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये खुला हुआ है, बंद आकृति नहीं, बंद आकृति नहीं है, खुली हुई आकृति है। इसे हम त्रिभुज नहीं कहेंगे, इसे हम त्रिभुज कहेंगे, चूंकि त्रिभुज में तीन भुजा होते हैं, वो आपस में घिरे हुए होते हैं। ठीक है, इसका कुछ प्रॉपर्टीज होता है, इस प्रॉपर्टीज को हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। पहला प्रॉपर्टीज है त्रिभुज का कि इसमें तीन कोण होते हैं, तो angle A, angle B, angle C. मान लीजिए यहाँ पर ए बी सी दिए हैं तो angle A, angle B, angle C. अगर पी क्यू आर देते तो angle P, angle P plus angle Q plus angle R, मतलब तीनों कोणों का जो योगफल होता है वह 180 डिग्री होता है। ये पहला आपको याद रखना चाहिए प्रॉपर्टी, ये पहला प्रॉपर्टी है त्रिभुज का। पहला प्रॉपर्टी में क्या मैंने बताया कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। क्लियर है बात कि ये जो एंगल है यहाँ पर ये एंगल है, फिर ये एंगल है, तो angle A, angle B, angle C, ये तीनों को अगर हम आपस में मिला दें तो 180 डिग्री हो जाएगा। किसी भी त्रिभुज में ये होता है। ठीक है, दूसरा, दूसरी बात हम करें अगर इसमें, तो इसमें तीन साइड होते हैं, जिसमें अगर कोई दो साइड को हम प्लस करें, अगर कोई दो साइड को हम प्लस करें तो वह हमेशा तीसरे साइड से बड़ा होगा। ये भी बात याद रखना है। यानी कि अगर हम इसमें ए बी और बी सी को प्लस करें तो ये तीसरा साइड ए सी से बड़ा होगा। ये भी प्रॉपर्टी को याद रखना है। A B plus B C greater than A C means that ये जो दो हैं, दो साइड ए बी और बी सी, इसको हम अगर प्लस करते हैं तो तीसरी साइड ए सी से बड़ा होगा। चाहे आप ये भी कह सकते हैं कि अगर हमने B C plus A C को ऐड किया, मतलब ये साइड बी सी है और ये है ए सी, अगर हम इसको इसको ऐड किए तो इस दोनों का जो जोड़ होगा वह तीसरे ए बी से क्या होगा, बड़ा होगा, यानी कि ए बी से बड़ा होगा ये दोनों का समेशन। आप ये भी कह सकते हैं कि A C plus A B greater than B C, ये भी कह सकते हैं। मतलब ये हुआ कि त्रिभुज में अगर हम बात करें तो तीन साइड होते हैं, थ्री साइड होते हैं, और तीनों साइड में अगर दो साइड को प्लस करेंगे तो तीसरी साइड से क्या होगा, वह बड़ी होगी। इस बात को याद रखना है। तीसरा प्रॉपर्टी मैं बता रहा हूं कि जिस तरह से मैंने बताया कि दो का समेशन तीसरे से बड़ा होगा, उसी तरह से दो का जो डिफरेंस होगा वह तीसरे से छोटा होगा। यानी कि A B minus B C अगर करें दो का डिफरेंस, यानी कि दो साइड का डिफरेंस वह तीसरे से क्या होगा, छोटा होगा। इसको भी याद रखना है। इसी तरह से आप तीनों केस ले सकते हैं। तो ध्यान से समझिएगा कि मैंने बताया पहला प्रॉपर्टी कि ए बी सी तीनों एंगल, तीनों एंगल को अगर हम प्लस कर दें तो कितना होगा, 180 डिग्री होगा एंगल। दूसरा मैंने प्रॉपर्टी बताया कि दो का समेशन, दो साइड का समेशन तीसरे से बड़ा होगा। तीसरा बात A B minus B C, ये जो है वह दो का डिफरेंस जो अगर लेंगे तो तीसरा से छोटा होगा, ये मैंने बताया। अगला प्रॉपर्टीज है अगला प्रॉपर्टीज है आपका triangle से संबंधित, कि आप ध्यान से समझिएगा। ये मान लीजिए कि कोई त्रिभुज है, triangle है, ये ए, ये बी, ये सी। अब हम क्या करेंगे, इसमें ये तीन जो कोण होते हैं वह अंदर की ओर है, अंदर की ओर, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, अंतः कोण कहते हैं। क्या कहते हैं, अंतः कोण कहते हैं। ध्यान से समझिएगा, अंदर में कोण है, अंतः कोण कहेंगे, लेकिन इसका मतलब मैंने जब अंतः कोण कहा, इसका मतलब कहीं ना कहीं बाहरी कोण भी होता होगा, बाह्य कोण भी होता होगा, एक्सटीरियर एंगल भी होता होगा। बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं। अगर मैं इसको बढ़ा दूं तो यहाँ पर जो एंगल बन रहा है इसको हम लोग एक्सटीरियर एंगल के नाम से जानते हैं या फिर बाह्य कोण के नाम से जानते हैं, यानी कि इसको हम लोग एक्सटीरियर एंगल के नाम से भी जानते हैं। हिंदी में बोले तो बाह्य कोण, बाह्य कोण। अब ध्यान दीजिएगा, अंदर वाले को हम इंग्लिश में इंटीरियर एंगल कहते हैं, इंटीरियर एंगल, और हिंदी में अंतः कोण, इंग्लिश में इंटीरियर एंगल, बाहर में अंतः, बाहर में बाहरी कोण हो जाएगा और एक्सटीरियर एंगल इंग्लिश में कहते हैं इसको। यही बात को याद रखना है। अब यहाँ से कुछ कॉन्सेप्ट हम लोगों को दिमाग में याद रखना है। पहली बात कॉन्सेप्ट ये याद रखना है कि किसी भी साइड को मान के चलिए हम यहाँ पर इस ए सी को बढ़ा दिए, आप सोचें तो सी ए को भी बढ़ा सकते हैं आगे, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि बाहर में एंगल बन रहा है। आप चाहें तो इसको भी अगर बढ़ा दें नीचे तो यहाँ पर भी बाहरी एंगल बन रहा है, ठीक है। अब समझिए, मान लीजिए कि एक बाहरी एंगल का नाम हमने अल्फा दे दिया, एक का नाम बीटा दे दिया, एक का नाम गामा दे दिया। अब समझिएगा बात को कि अल्फा बीटा गामा, ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा, ये तीनों है क्या चीज, exterior angle of the triangle. मतलब किसी भी त्रिभुज का एक्सटीरियर एंगल जो है वो अल्फा बीटा गामा मैंने लेट किया है यहाँ पर। तो जिस तरह से आंतरिक कोणों का जो योगफल होता है वह 180 डिग्री होता है, उसी तरह से बाहरी कोण का जो योगफल होगा वह 360 डिग्री का होगा। यह भी याद रखना। मतलब यह हुआ कि alpha plus beta plus gamma जो होगा वह 360 डिग्री होगा। ध्यान से समझिएगा बात को कि अगर मैं अंदर वाले कोण की बात करूं तो तीनों का समेशन होगा 180 डिग्री। ये मैं प्रूफ भी कर सकता हूं, प्रूफ भी अगले वीडियो में कर देंगे, वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा क्योंकि इस वीडियो में मुझे बहुत कुछ समझाना है। अब समझिए, अल्फा बीटा गामा तीनों का प्लस करेंगे, अगर बाहर से बाहर से बाहरी कोण ये सब है तो 360 बनेगा, अगर आंतरिक कोण रहता तो 180 बनता। इस चीज़ को भी याद रखना है। अब आगे चलते हैं थोड़ा सा, इससे types of triangle को समझते हैं। ये प्रॉपर्टी था triangle का, लेकिन अब हम पढ़ेंगे types के बारे में कि कितने तरह के हैं, कितने तरह के त्रिभुज हो सकते हैं, किस किस के आधार पर हो सकते हैं, आधार क्या रहेगा उसका वर्गीकरण का। समझिए, types of triangle, त्रिभुज के प्रकार, त्रिभुज के प्रकार।
त्रिभुज के प्रकार। अब देखिए त्रिभुज के प्रकार को हम लोग दो तरह से बांटेंगे, मतलब इसका जो बंटने का तरीका है, विभाजन होने का जो तरीका है, वो दो तरह से बेस है। पहला बात है कि वह भुजा के आधार पर भी बंटता है, भुजा के आधार पर, यानी कि साइड के बेस पर वह क्या कर सकता है, अपने आप में वर्गीकरण हो सकता है उसका। उसके बाद एक होता है कोण के आधार पर, यानी कि एंगल के आधार पर। अब ध्यान दीजिएगा बात, साइड के आधार पर जो है हम लोग mensuration में पढ़ते हैं, जबकि कोण के आधार पर हम लोग ज्योमेट्री के अंदर पढ़ेंगे। कोण के आधार पर जो है ज्योमेट्री के अंदर पढ़ते हैं, जबकि इस भुजा के आधार पर जितनी भी बातें होगी वह सारे के सारे हम लोग mensuration के अंदर पढ़ने वाले हैं। अब देखिए भुजा के आधार पर कौन कौन सा होता है। पहला होता है समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज, दिमाग लगाइए, सम मतलब होता है बराबर, बाहु मतलब भुजा, यानी कि जिस त्रिभुज का तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो उसे कहते हैं समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज उस त्रिभुज को कहेंगे जिसमें तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो। बात को ध्यान रखिए, जब तीनों भुजा बराबर होगा तो तीनों कोण भी बराबर होगा। यह भी प्रॉपर्टी होता है कि किसी भी त्रिभुज का जितना भुजा आपस में बराबर होता है, ठीक उसके सामने वाले कोण भी आपस में बराबर होते हैं। ये भी बात को याद रखना है। यानी कि अगर ए, बी और सी है तो इसमें एक, दो और तीन, तीन भुजा है, तीन कोण है और तीन भुजा है। तो जब भुजा मैंने देखा यहाँ पर तीनों आपस में बराबर है, इसका मतलब एंगल भी आपस में बराबर होगा। आप सोच सकते हैं कि जब तीनों का योग होता है 180, अंदर में तीन गो कोण बनता है, तीन से डिवाइड लगा दीजिए, 60 आने वाला है। 60 डिग्री का एक एंगल होता है, याद रखना है किस त्रिभुज में, समबाहु त्रिभुज में। समबाहु त्रिभुज वैसी त्रिभुज जिसमें तीन भुजाएं होती है, तीनों भुजाएं बराबर बराबर, त्रिभुज में तो ऐसे तीन भुजा होती है, लेकिन जब तीनों भुजा आपस में बराबर हो समबाहु त्रिभुज कहलाता है। तीनों कोण जो है 60 60 60 का होगा, अलग अलग, तीनों का समेशन 180 होगा। अगले पर चलते हैं, इसको इंग्लिश में इक्विलेटरल triangle के नाम से जानते हैं, इक्विलेटरल triangle. अगला जो होता है इसका टाइप भुजा के आधार पर, वह होता है विषमबाहु, विषमबाहु त्रिभुज। ध्यान दीजिएगा, विषमबाहु त्रिभुज को हम लोग इंग्लिश में स्केलन triangle कहते हैं, स्केलन triangle के नाम से जानते हैं। अब दिमाग लगाइए, विषम, जिस तरह से सम था तो सब बराबर था, विषम है सब अलग अलग होगा, यानी कि इस तीनों में क्या है, अलग अलग है, कुछ भी समानता नहीं है। यानी कि अगर ए बी सी है, ये पाँच होगा, ये सात होगा, तो ये नौ, कुछ भी होगा अलग अलग होगा, ठीक है। या तीन होगा, ये पाँच होगा, ये चार होगा, कुछ भी अलग अलग होगा, सब बराबर नहीं होगा। तो इस तरह के त्रिभुज को हम लोग विषमबाहु त्रिभुज के नाम से जानते हैं। अब आप, अब एक बात बताइए, मैंने क्या बोला कुछ देर पहले कि जिस किसी भी त्रिभुज में अगर जितना भुजा बराबर है उसके सामने वाले कोण भी उतना बराबर होगा। तो कहने का मतलब हुआ यहाँ पर तो कोई भी भुजा आपस में बराबर नहीं है, तो आप सही सोच रहे होंगे कि यहाँ पर कोई भी एंगल भी बराबर नहीं होगा। यानी कि ये हुआ कि अगर विषम बाहु त्रिभुज की मैं बात करूं तो तीनों भुजाएं बराबर बराबर नहीं होती है और तीनों कोण भी बराबर बराबर नहीं होता है, ये कुछ होगा, ये कुछ होगा, ये कुछ होगा। लेकिन एक्सटीरियर एंगल जो बन रहा है, बाहरी कोण, सब में इसका समेशन हमेशा 360 डिग्री का होगा। ये मैंने शुरू में प्रॉपर्टीज में ही बता दिया था, वीडियो के शुरू में ही। ये भी समझ में आया विषमबाहु त्रिभुज। अब हम चलते हैं आगे, थोड़ा सा समद्विबाहु को समझते हैं। समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है ध्यान से समझिएगा। सम बराबर द्वि, द्वि मतलब दो, बाहु मतलब भुजा, यानी कि जिस त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर हो आपस में उसे समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं। यानी कि अगर मैं अगर मैं ये त्रिभुज की बात करूं ए बी सी की, तो इसमें देख रहे हैं अगर ए बी बराबर है ए सी से तो दो भुजा बराबर है, तीसरा मैंने कुछ चर्चा नहीं किया, यानी कि तीसरा बराबर नहीं है मान लीजिए, यानी कि ए बी है बराबर ए सी का बट नॉट बराबर है, यानी कि इक्वल नहीं है किसके, बी सी के, तो हम क्या कहेंगे ये समद्विबाहु त्रिभुज का केस बन रहा है। समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर होती है, इसका मतलब इसके सामने में, इसके सामने में पड़ने वाले जो कोण होंगे, बनने वाले जो कोण होंगे एंगल, वो भी आपस में बराबर होगा। ये इंप्लाइज कर देगा यहाँ से angle A B C, angle A B C बराबर angle A C B, angle A C B. ध्यान से समझिएगा कि मैंने इस तीनों टाइप को चर्चा कर दिया भुजा के आधार पर। भुजा के आधार पर तीन तरह का कौन कौन, समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, सम, समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज में मैंने बताया जिसमें दो भुजाएं बराबर हो, दो कोण सामने वाला बराबर होगा। विषमबाहु त्रिभुज क्या होता है, वैसी त्रिभुज जिसमें कोई भी भुजाएं आपस में बराबर ना हो, ठीक है, काट दीजिए सर। विषमबाहु त्रिभुज समझ में आ गया। उसके बाद समबाहु त्रिभुज वैसी त्रिभुज जिसमें तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो और तीनों कोण भी आपस में बराबर हो, उसे हम क्या कहते हैं, समबाहु त्रिभुज कहते हैं। अब चलते हैं हम आगे थोड़ा सा कोण के आधार पर चर्चा कर लेते हैं। यानी कि हम लोग भुजा के आधार पर सीख चुके, भुजा के आधार पर तीन तरह का कौन कौन सा, इसको हम थोड़ा लिख देते हैं यहाँ पर। एक होता है समबाहु त्रिभुज जो मैंने बताया अभी, दूसरा होता है समद्विबाहु त्रिभुज, तीसरा होता है विषमबाहु त्रिभुज। बस ये त्रिभुज का टाइप है on the basis of side, मतलब भुजा के आधार पर। लेकिन अब हम कोण के आधार पर बात करते हैं। कोण के आधार पर समझिएगा, इसमें भी हम लोग तीन तरह के पढ़, तीन तरह से पढ़ने वाले हैं। एक ऐसा जिसमें तीनों का तीनों कोण 90 से छोटा होगा, 90 से छोटा, लेस देन 90। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर 90 से कम, यहाँ पे भी 90 से कम, यहाँ पे भी 90 से कम, इस तरह का जो होगा उसको हम लोग न्यून कोण के नाम से जानते हैं। न्यून कोण त्रिभुज, न्यून कोण त्रिभुज, एक्यूट एंगल triangle, मतलब न्यून कोण त्रिभुज। अगला होता है एक टाइप समकोण त्रिभुज की मैं बात करूं, समकोण त्रिभुज तो जिसमें एक कोण 90 डिग्री का हो, जिस त्रिभुज में एक कोण कम से कम 90 डिग्री का हो समकोण त्रिभुज कहलाता है, राइट एंगल triangle कहलाता है। यहां पर मैं बात करूं अगर इस एबीसी त्रिभुज का, यहां पर देख रहे हैं एक जो कोण है वह 90 डिग्री का बना रहा है, इसका मतलब यह हो गया राइट एंगल triangle, मतलब समकोण त्रिभुज। इसमें भी तीन बातें होती है, इसे हम लंब कहते हैं, इसे आधार कहते हैं, इसे कर्ण कहते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो बचा दो एंगल, इस दोनों का समेशन 90 होगा। अब ध्यान दीजिए कि अगर मैं समकोण त्रिभुज की बात करूं, इसमें यह समकोण त्रिभुज है, इसमें 90 डिग्री का कोण बन रहा है ए बी सी, तो यहाँ पर क्या मैंने बताया कि त्रिभुज का तीनों कोणों का योगफल 180 होता है, जिसमें अगर बी अकेला 90 हो गया, यानी कि 180 में से बी अकेला 90 हो गया, इसका मतलब बचा 90 डिग्री। तो 90 डिग्री लाने के लिए ये जो एंगल ए है और ये जो एंगल सी है, ये दोनों एंगल मिला करके 90 डिग्री बना लेगा। मतलब ये हुआ कि किसी भी राइट एंगल triangle में जो दो न्यून कोण होते हैं, ये दोनों, वह दोनों का आपस में समेशन 90 डिग्री होता है। और अगर मैं तीसरा 90 की बात करूं तो वो तीनों मिलाकर के 180 हो जाता है। तो समकोण त्रिभुज में वैसी त्रिभुज जिसे जिसमें एक त्रिभुज एक कोण कम से कम 90 डिग्री का होना चाहिए, उसे क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज कहते हैं। अब है तीसरा, इसी का, इसी के अंदर कुछ टाइप है। तीसरा अधिक कोण त्रिभुज। अब अधिक कोण त्रिभुज को समझिए, जैसे कि मान लीजिए कि ये त्रिभुज है कुछ इस टाइप का, यहाँ पर एक कोण जो है वह 90 से क्या है बड़ा, यानी कि कम से कम एक कोण 90 से बड़ा होना चाहिए। यानी कि अगर कोई त्रिभुज है उसमें एक भी कोण अगर 90 डिग्री से बड़ा है, मान लीजिए 92 हो गया, कुछ भी 90 से बड़ा, 105 हो गया, 100 डिग्री, कुछ भी अगर एक कोण हो जाता है उसे हम क्या कहते हैं, अधिक कोण त्रिभुज कहते हैं, या फिर ऑब्ट्यूज एंगल triangle कहते हैं। आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर थोड़ा सा, ए बी सी, यहाँ पर देख रहे हैं कि एक कोण 90 डिग्री से छोटा, 90 डिग्री से बड़ा है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये 91 हो सकता है, 92 ज़्यादा हो सकता है, लेकिन इस दोनों का जो समेशन होगा वह 90 से छोटा होगा। ये भी बात को याद रखना है। कारण क्या होता है, अगर ये 90 रहता तब तो ये दोनों मिला के 90, लेकिन ये 90 से ज़्यादा हो गया तो कहीं ना कहीं इस दोनों के प्लस पे जो इफेक्ट पड़ेगा वो 90 से कम होगा। चूंकि ये तो पता है ना कि किसी त्रिभुज में जो तीनों कोण होते हैं वो 180 डिग्री का होता है। ये तो हमेशा याद रखना है कि किसी भी त्रिभुज की मैं बात करूं, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है, याद रखना है। अब हम एक और टाइप की चर्चा करते हैं। ये तो मैंने कोण के आधार पर भी मैंने बता दिया तीन तरह का, और साइड के आधार पर भी मैंने तीन तरह का बता दिया। एक होता है जिसमें जो कोण से रिलेटेड भी है थोड़ा बहुत, और थोड़ा बहुत भुजा से रिलेटेड भी है। अब उसको समझते हैं कि वह कौन सा त्रिभुज है।
अब देखिए एक ऐसा त्रिभुज आपको सामने नजर आएगा कि जिसमें ये 90 डिग्री का है, तो यहां से पता चला कि ये समकोण त्रिभुज है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि ये भुजा और ये भुजा आपस में बराबर है, तो यहां से एक नजर आ रहा है ये भी बात की भाई सर तो बताए थे, क्या बताए थे कि किसी त्रिभुज में दो भुजा बराबर होता है तो समद्विबाहु त्रिभुज होता है। तो यहां पर समद्विबाहु और समकोण दोनों नजर आ रहा है, तो हम लोग इसीलिए इसका नाम देते हैं समद्विबाहु समकोण त्रिभुज या समकोण समद्विबाहु त्रिभुज, ऐसे भी हम कह सकते हैं समकोण समद्विबाहु त्रिभुज। इसका मतलब दोनों इसमें आ रहा है, समकोण समद्विबाहु त्रिभुज, समकोण समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा, चूंकि 90 डिग्री भी है और एक ये हो गया, एक ये हो गया, दोनों साइड भी इक्वल है, तो इस तरह का भी एक तीसरा हो जाता है। तो मिला जुला के हम लोग आज सात त्रिभुज के बारे में पढ़ चुके हैं। अगले वीडियो में हम लोग इसके डिटेल्स जाएंगे और थोड़ा और मीडियन को समझेंगे, मीडियन क्या होता है, परपेंडिकुलर क्या होता है, लंब क्या होता है, इस दोनों में अंतर क्या होता है, कुछ क्वेश्चंस को भी देख लेंगे। उसके बाद आयत जब ये खत्म हो जाएगा तो क्वाड्रिलेटरल पे जा-, जाएंगे, चतुर्भुज में जाएंगे, और उसके बाद फिर चतुर्भुज में भी बहुत सारे types होते हैं, जैसे आयत हो गया, वर्ग हो गया, समांतर चतुर्भुज हो गया, सम चतुर्भुज हो गया, समलंब चतुर्भुज हो गया, ये सारी चीज़ को हम लोग देखने वाले हैं। तो बने रहिए इस चैनल के माध्यम से। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो देखिए, सिर्फ आप देखिए नहीं वीडियो को, वीडियो को देखते हैं सही है, कोई बात नहीं, अच्छा है, बनाते हैं देखने के लिए ही, लेकिन उसमें लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। Thank you so much.